हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप लोगों का GulabGuru कंप्यूटर स्मार्ट क्लास में। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि मैं अपने चैनल पर आप सभी लोगों को कंप्यूटर तो सिखाता ही हूँ, साथ में कंप्यूटर क्वेश्चंस की जो है प्रैक्टिस सेट भी कराता हूँ। और आप सभी को बता दूँ कि कंप्यूटर प्रैक्टिस सेट का वीडियो नंबर सिक्स है, यानी क्लास सिक्स है। इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्यूटर के टॉप थर्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस सेट लगाने वाले हैं। अगर आपका टारगेट 2023 में सरकारी नौकरी है या फिर कोई भी प्राइवेट नौकरी है जो आपको पसंद है और आप उसकी तैयारी कर रहे हैं और उसमें कंप्यूटर से क्वेश्चन बनते हैं और कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होने वाला है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने वो चुनिंदा क्वेश्चंस लिए हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपने इस 30 क्वेश्चन में से सिर्फ 10 क्वेश्चन का आंसर ही सही दे दिया तो समझ लीजिए कि आप 2022 में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होने वाले हैं, सरकारी एग्ज़ाम हो, प्राइवेट एग्ज़ाम हो, जिसमें कंप्यूटर से क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी को आप सीधा क्रैक करने वाले हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं GulabGuru computer smart class. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि अगर आपको जो है इस प्रैक्टिस सेट का पूरा जो है पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। मैं आप सभी लोगों को टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करता हूं। तो टेलीग्राम पर जाइए, सर्च कीजिए GulabGuru और उसको जो है ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और दोस्तों आप सभी को बता दूं कि आप सभी की प्रैक्टिस अच्छे से हो, इसके लिए मैंने जो है उत्तर माला भी बना दी है। यहाँ पर आपको इस पीडीएफ के साथ उत्तर माला भी टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी। आप इसकी प्रैक्टिस खुद करोगे, इसके बाद जो है आप उत्तर माला में उसकी जांच भी कर सकते हो। तो मैं आपको बता दूं कि आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए, वही एक रास्ता है आपको पीडीएफ पाने का। अगर आप इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं एकदम फ्री में तो टेलीग्राम चैनल को आप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है कि प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर है। आपके ऑप्शन स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। इन चारों ऑप्शन में से आपको इस क्वेश्चन का राइट जवाब यानी सही जवाब देना है कि प्रथम पीढ़ी का कौन सा कंप्यूटर है। तो मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। आप में से कुछ लोग इसका सही जवाब ए मान रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है ए और बी दोनों है, यानी मार्क वन भी जो है प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर है और इनिएक भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा।
बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है सूचनाओं का अव्यवस्थित समूह क्या कहलाता है। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, सूचनाओं का अव्यवस्थित समूह डेटा कहलाता है। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है इंटीग्रेटेड सर्किट किसे कहते हैं। आपको स्क्रीन पर ऑप्शन भी दिखाई दे रहे हैं, इनमें से आपको जो है सही जवाब बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। सिलिकॉन के एक सामान्य सेमीकंडक्टर चिप पर बने सूक्ष्म परिपथ को जो है इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर की गति किसमें मापी जाती है। आपके option A B C D चारों ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में से आपको जो है सही जवाब बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर आपका जो है डी के साथ जाएगा, पीको सेकंड में। यानी चतुर्थ पीढ़ी पीढ़ी के जो कंप्यूटर की गति थी ना वो पीको सेकंड में मापी जाती थी। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है डिजिटल घड़ी के आकार में किस प्रकार का कंप्यूटर उपलब्ध है। यानी इनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन से प्रकार का कंप्यूटर डिजिटल घड़ी के आकार में वर्तमान समय में जो है उपलब्ध है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, यानी माइक्रो कंप्यूटर जो है डिजिटल घड़ी के आकार में उपलब्ध हैं। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है कि भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास जो है किस संस्था ने किया था। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इसमें से आपको बताना है कि किस संस्था ने भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किया था। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। सी डेक एक संस्था है जिसका फुल फॉर्म है central for development of advance computing, जिसने जो है भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किया था। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है कि डिजिटल कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है किसके लिए किया जाता है। आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, क्या गणना के लिए, मापन के लिए, ऑपरेटिंग के लिए या यांत्रिकी के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा कि डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग गणना के लिए किया जाता है। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर के विद्युत तथा इलेक्ट्रॉनिक भाग क्या कहलाते हैं। आपके ऑप्शन स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, आपको इसमें से सही जवाब देना है और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। कंप्यूटर के विद्युत तथा इलेक्ट्रॉनिक भाग को जो है हार्डवेयर कहते हैं। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है, इसमें से आपको बताना है। और मेरे ख्याल से 90% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो इस क्वेश्चन का सही जवाब देंगे। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। इन ऑप्शन में से सबसे ज़्यादा कीबोर्ड जो है इनपुट डिवाइस है जो सर्वाधिक उपयोग में लाई जाती है। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है माउस जो है कौन सी डिवाइस है, इनमें से आपको ऑप्शन में से बताना है। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, माउस एक इनपुट डिवाइस है। दोस्तों अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लग रहा है, तो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और नीचे आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने 30 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है O C R dot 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 question mark लगा हुआ है, यानी इसका मतलब यह है कि आपको ओ सी आर का फुल फॉर्म जो है बताना है। चार ऑप्शन आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं और इन्हीं चारों ऑप्शन में से एक जो है सही जवाब है। तो ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि एम आई सी आर का पूर्ण रूप है, यानी अब आपको जो है एम आई सी आर का फुल फॉर्म बताना है। आपको नीचे चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको सही जवाब देना है। तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, जो कि आपको जो है ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि डॉट मैट्रिक प्रिंटर द्वारा प्रिंटिंग किसके माध्यम से की जाती है। आपको नीचे चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इनमें से आपको सही जवाब देना है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, बिंदुओं द्वारा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है और आप में से काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में पता भी होगा। आपको बस बताना है सीपीयू का पूरा नाम, यानी सीपीयू का फुल फॉर्म आपको बताना है। आप में से काफ़ी सारे लोग इसके बारे में जानते भी हैं कि सीपीयू का full form central processing unit होता है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से इस क्वेश्चन का सही जवाब जो है ऑप्शन नंबर बी होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है ए एल यू का कार्य क्या है। अब आपको जो है ए एल यू का कार्य बताना है कि इसका कार्य क्या होता है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, चारों में से आपको सही जवाब लगाना है। तो मैं आपको बता दूं ए एल यू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट।
और जो कि हमारे गणितीय क्रियाएं करने और तुलना करने में इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, क्योंकि ए में ही गणितीय क्रियाओं व तुलना करना लिखा हुआ है। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है सीपीयू का वह भाग जो कंप्यूटर के सभी कार्यों पर जो है नज़र रखता है, यानी कि आपको इन चार ऑप्शन में से सीपीयू के उस भाग को बताना है जो कि कंप्यूटर के सभी कार्यों पर जो है नज़र रखता है। नज़र रखने की बात की जाए यानी उसे कंट्रोल करने की बात की गई है और इस क्वेश्चन का इसीलिए जो है सही जवाब होगा कंट्रोल यूनिट, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, जो कि सही जवाब है। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सीपीयू को डेटा जो है उपयोग करने के लिए सबसे तीव्र मार्ग प्रदान करता है, यानी सबसे तेज रास्ता कौन देता है सीपीयू का डाटा उपयोग करने में। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है रजिस्टर, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है मेमोरी की क्षमता किसमें मापी जाती है। चार ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं में से आपको सही जवाब देना है। तो मेमोरी की क्षमता जो है मेगाबाइट यानी एमबी में मापी जाती है। एमबी आपको जो है ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो डैश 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 पहले बना गया है में सभी डाटा और प्रोग्राम स्टोर किए जाते हैं, यानी किसमें आपको बताना है कि सभी डेटा और प्रोग्राम स्टोर किए जाते हैं। ये चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि मेमोरी में जो है सभी डेटा और प्रोग्राम स्टोर किए जाते हैं, जिसकी वजह से ए ऑप्शन में जो है मेमोरी लिखा हुआ है और इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए ही होगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर बंद होने पर डैश के कंटेंट नष्ट हो जाते हैं, यानी आपको बताना है किसके कंटेंट जो है इसमें से नष्ट हो जाते हैं कंप्यूटर बंद होने के बाद। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो है ऑप्शन नंबर सी, मुख्य मेमोरी यानी मेन मेमोरी के जो डेटा है वो नष्ट हो जाते हैं कंप्यूटर जब बंद हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है रोम। रोम का पूर्ण नाम आपको बताना है, यानी रोम का फुल फॉर्म आपको बताना है कि रोम का फुल फॉर्म क्या है। मैं आपको बता दूं कि रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, जिसको जो जो है सिर्फ पढ़ा जाता है। तो इसमें जो है आपको सबसे पहला ही ऑप्शन मिलता है रीड ओनली मेमोरी। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, रीड ओनली मेमोरी। अगला क्वेश्चन है रोम में डेटा डैश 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 करके क्वेश्चन मार्क है, सिर्फ लिखा जाता है, सिर्फ पढ़ा जाता है, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो मैंने अभी आपको पीछे बताया कि रोम में सिर्फ डाटा को हम लोग पढ़ सकते हैं, उसमें लिख नहीं सकते, यानी उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए क्वेश्चन नंबर 22 का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है रोम डैश डैश करके मेमोरी है। कौन सी मेमोरी है? वॉलेटाइल और नीचे है डायरेक्ट और नॉन वॉलेटाइल और इनमें से कोई नहीं। इन चारों में से आपको ऑप्शन बताना है कि रोम मेमोरी कौन सी है। तो मैं आपको बता दूं इसमें से जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, नॉन वॉलेटाइल। नॉन वॉलेटाइल का मतलब ये होता है कि जिसमें कुछ परिवर्तन नहीं किया जाए और वॉलेटाइल का मतलब होता है कि जिसमें परिवर्तन किया जा सकता है। रैम क्या है? वॉलेटाइल है, लेकिन रोम क्या है? नॉन वॉलेटाइल है। यहीं पर अगर रैम होता आर ए एम तो वो वॉलेटाइल होता, अगर आर ओ एम है तो नॉन वॉलेटाइल है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर सीधे संपर्क किससे करता है? इनमें से आपको सही जवाब देना है कि कंप्यूटर किससे जो है सीधा संपर्क करता है और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, हार्ड डिस्क ड्राइव से सीधा संपर्क करता है। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रमुख कार्य क्या हैं? कौन से कार्य हैं? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इन्हीं में से आपको सही जवाब देना है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के मुख्य कार्य जो हैं वो है ए ऑप्शन, यूज़र तथा कंप्यूटर हार्डवेयर के मध्य संवाद स्थापित करना। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है एमएस वर्ड डैश मतलब क्या है, किसका उदाहरण है? आपको ये बताना है कि एमएस वर्ड डैश दिया है किसका उदाहरण है। क्या ऑप्शन ए है, बी है, सी है या फिर डी है? इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता है कि एमएस वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है और इसी वजह से इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा, एमएस वर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन थोड़ा सा बदल गया है। अब आपको ट्रू और फॉल्स बताने हैं, यानी सत्य और असत्य। आगे के जो चार क्वेश्चन मैंने लिए हैं यानी 27, 28, 29 और 30, वो ट्रू फॉल्स हैं। ट्रू फॉल्स में आपको ट्रू फॉल्स ही लगाने हैं। तो क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि डेस्कटॉप कंप्यूटर ऑफिस के साथ साथ घरों में भी प्रयोग किए जा सकते हैं, यानी डेस्कटॉप जो कंप्यूटर होते हैं वो घरों में भी उपयोग किए जा सकते हैं ऑफिस के साथ साथ। क्या यह बात सत्य है या असत्य है? तो ये बात बिल्कुल सही है, जितने भी डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं वो ऑफिस के अलावा घरों में भी उपयोग किए जा सकते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन है कि मिनी कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर्स की तुलना में तीव्र गति वाले होते हैं। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बिल्कुल सत्य बात है, जो मिनी कंप्यूटर होते हैं वो माइक्रो कंप्यूटर्स की तुलना में अधिक यानी तेज़ गति वाले होते हैं। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि वीडीयू एक इनपुट डिवाइस है, यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट। वीडीयू का फुल फॉर्म होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि वीडीयू एक इनपुट डिवाइस है, आपको बताना है सत्य बात है या असत्य बात है। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, बिल्कुल असत्य बात है, क्योंकि विजुअल डिस्प्ले यूनिट एक इनपुट डिवाइस नहीं बल्कि आउटपुट डिवाइस है। जैसे कि हमारा जो डेस्कटॉप होता है, कंप्यूटर का जो एलसीडी होता है, उसे वीडीयू बोला जाता है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। बात करें इस सीरीज़ के सबसे लास्ट क्वेश्चन की और तीसवें क्वेश्चन की। तीसवां क्वेश्चन ये कह रहा है कि सीपीयू को कंप्यूटर का ब्रेन यानी दिमाग भी कहा जाता है। कहीं ना कहीं ये बात बिल्कुल सत्य है और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, सत्य यानी ट्रू। सीपीयू को कंप्यूटर का ब्रेन यानी दिमाग ही कहा जाता है। तो दोस्तों इस 30 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किए हैं ये आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, जितने भी आपने क्वेश्चन को सही किए हैं। और जय हिंद वंदे मातरम का नारा आप ज़रूर नीचे लिखिए अगर आप इंडिया के रहने वाले हैं। और मैंने आपको जैसा कि शुरू में बताया कि अगर आपको इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके ले सकते हैं, बिल्कुल फ्री पे मैं आप सभी को वहां पर इस टेलीग्राम चैनल पर इसको दे रहा हूं, आप वहां से लेकर के इसको प्रैक्टिस भी कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।